हेलो व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो मुरक्कबात का टॉपिक है itrifal shahtara, ये क्या तरीका है इसका bnane का, किन किन बीमारियों में ये काम में लिया जाता है। ये सभी कंपनियां जो है ना itrifalshahatara बनाती हैं और आप भी जो है ना घर पर बना सकते हैं। सबसे पहले इसके लेते हैं वजह तस्मिया, इसका itrifalshahatara नाम क्यों रखा गया। तो इसकी वजह तस्मिया है क्योंकि इसमें शाहतरा जो है ना मेन जुज़ है। इसके अफ़ाल क्या है, मुसफ़्फ़ी खून है यानी blood purified है, दाफ़ आतिश्क यानी एंटी सिफिलिस, जो सिफिलिस की बीमारी होती है उसको दूर करती है, और चक्कर वगैरह को दूर करती है। इसका मौका इस्तेमाल जल्दी अमराज, skin disease जो हैं उसमें, और फसाद खून, खून को साफ़ करने वाली, ख़ारिश, एलर्जी वगैरह, दाद और eczema, इनके लिए काम आती है, और सिफिलिस के लिए, और जो है जो चक्कर वगैरह आते हैं, सर घूमता है, इसमें इसका बहुत अहम रोल है। इसकी बहुत अच्छी दवाई है। इसका जुज़ ख़ास है शाहतरा। अज्जा हैं इसके इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो आप नोट कर लीजिए। इसमें है शाहतरा डेढ़ सौ ग्राम, पोस्त हलेला जर्द एक सौ बीस ग्राम, पोस्त हलेला काबली नब्बे ग्राम, पोस्त बलेला ये साठ ग्राम, आंवला साठ ग्राम, बरगे सनामकी तीस ग्राम, गुले सुर्ख अट्ठारह ग्राम, मवीज़ मुनक्का एक किलो साठ ग्राम, रोगन जर्द या उसका बादाम, बादाम का तेल ले लो, ये ज़रूरत के हिसाब है। सतलोबान दस ग्राम। इसका जो तरीका तैयारी है, किस तरह से बनानी है तो वो समझ लें। इसमें जो है जो हलेला बलेला और आंवला वगैरह हैं, इनको बारीक पाउडर बनाकर और रोगन जर्द या रोगन बादाम शीरी में चर्ब कर दें, उसमें डुबा के और रख दें।
और शाहतरा, गुल सुर्ख और बर्ग सना मकी, इनको कूट छान कर सफ़ूफ बनाकर इनका रख लें अलग से यूँ। और फिर जो है मवीज़ मुनक्का और अर्क शाहतरा या पानी ले लो, इनको जो है ना पीस कर हल्की आंच पर इनको पका लो मवीज़ मुनक्का को। और जब कुआम तैयार हो जाए, जब कुआम तैयार सा हो जाए तो फिर उसमें जो चर्ब की हुई दवाइयाँ हैं वो और जो सफ़ूफ तैयार किए थे वो उसमें मिलाकर खूब अच्छी तरह से मिलाएं उसमें, खूब अच्छी तरह से बिल्कुल एक जहाँ हो जाए। आग पर रखे रखे करना है ये, खूब अच्छी तरह से मिल जाए। फिर इसमें जो है ना जो सतलोबान था वो डाल दें, हल्का सा उसको पानी में घोल के उसको डाल दें। और जब कुआम बिल्कुल तैयार हो जाए, ये सारी चीज़ डालने के बाद में कुआम तैयार हो जाए तो उसको उतार कर रख लें। आपका itrifalshahatara तैयार है। इसकी जो खुराक है, मिकदार खुराक है, वो 10 से 15 ग्राम सुबह शाम अर्क मुंडी के साथ में या अर्क बादियान या अर्क चोब चीनी के साथ में, और इनमें से कुछ भी नहीं मिले तो ताज़ा पानी के साथ में इस्तेमाल कराएं। तो ये था itrifalshahatara। उम्मीद करता हूँ कि आपको video पसंद आई होगी और जो नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।